सर्दियों में GAJAR KA HALWA हमारा सबका मन करता है खाने का, लेकिन उसमें इतना सारा देसी घी या बटर पड़ता है और खूब सारा sugar, so weight put on करने की डर से और उसको इतना सारी CARROT को ग्रेट करना पड़ता है, इतना सारा एफर्ट लगता है, उसकी वजह से हम बहुत बार नहीं खा पाते हैं। सो आज हम fat free और बिना ग्रेट किया हुआ GAJAR KA HALWA बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक किलो गाजर ली है और एक लीटर मिल्क लिया है। गाजर को अच्छी तरह से पील करके वॉश कर लिया है और इसको अब मैं प्रेशर कुकर में बंद करके इसको मीडियम से लो फ्लेम पर इसको फाइव विसल आने तक हम इसको कुक करेंगे। फाइव विसल में ये कैरेट्स बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगी।
हेलो एवरीवन, जब तक हमारा GAJAR KA HALWA प्रेशर कुकर में बन रहा है तब तक I thought मैं आप लोगों के साथ कुछ बातें कर लेती हूँ। फर्स्टली, नया साल है, wish you all a very happy, healthy and prosperous new year. And I really hope कि ये साल हमारा कोविड फ्री ईयर हो and we all can enjoy everything in this year. इसमें फोर विसल्स आ चुकी हैं मीडियम फ्लेम पे। हम एक और विसल का वेट करेंगे, उसके बाद हम इसका नेक्स्ट प्रोसेस देखेंगे। एंड फ्रेंड्स, इस साल हमारे घर में एक नया मेहमान आया है। This is Mister Murphy. Even he wants to say happy new year to you all. Okay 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 okay, you can go.
Medium flame पे ये फाइव विसल्स हो चुकी हैं और हमने ये अब देखिए खोल के देख रहे हैं हम, ये गाजर अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसको ऐसे कड़छी से इसको धीरे-धीरे मैश करते जाएंगे और ये पूरी गाजर मैश हो जाएगी। और इस टाइम पे हमको फ्लेम को हाई रखना है और हाई रख करके इसको हमको करीब टेन मिनट्स तक ऐसे मैश करते हुए इसको हमको पकाना है। टेन मिनट्स पकाने के बाद जब ये गाजर पूरी मैश हो जाएगी तो हम इसको करीब सात आठ मिनट तक कवर करके इसको स्लो फ्लेम पे हम इसको कुक करेंगे। सात आठ मिनट के बाद हम इसको फिर से खोल करके देखेंगे। ये देखिए अब ये काफ़ी थिक हो गई है और अब हम इसमें हाफ कप, सिर्फ हाफ कप शुगर डालेंगे क्योंकि इस टाइम पे गाजर भी काफ़ी मीठी होती है। और फिर से हम हाई फ्लेम कर देंगे और इसको करीब दस से बारह मिनट तक हम इसको कुक करेंगे। देखिए अब ये हलवा थोड़ा-थोड़ा थिक होने लगा है।
देखिए, अब मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स डाले हैं। dry fruits को मैंने देसी घी में रोस्ट कर लिया था, लाइट ब्राउन कर लिया था और छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया था। मैंने इसमें बादाम, कैश्यू नट्स और रेजिन्स डाला था। आप और भी कुछ ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। अब इसको देखिए, ये काफ़ी सूख गया है और ये हलवा हमारा अब रेडी हो गया है। अब हम इसको एक सर्विंग बोल में निकाल लेंगे और ऊपर से इसमें हम थोड़े से और dry fruits डाल के गार्निश करेंगे। देखिए, हमारा fat free और बिना ग्रेट किया हुआ कम एफर्ट में और ये हमारा टेस्टी GAJAR KA HALWA बिल्कुल रेडी है सर्दियों में खाने के लिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.